सीरियल अनुपमा में sweety गायब है। कहाँ गई हुई है sweety? और कौन सा ऐसा सबूत मिल गया है sweety को जिसकी वजह से अब कहानी में नया twist आ जाएगा? क्या मिलकर भी नहीं मिल पाएँगे अनुज और अनुपमा? चलिए हम आपको पूरी खबर इसी रिपोर्ट में बताएँगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, सीरियल अनुपमा में sweety, समर और डिम्पी के शादी के सभी फ़ंक्शन से गायब हैं। यहाँ पर शाह फैमिली को लग रहा है पता नहीं डिम्पी कहाँ चली गई है। दोस्त की शादी भाई की शादी से ज़्यादा इम्पोर्टेंट कैसे हो गई? ऐसे में कुछ लोग ये भी सोच रहे हैं कि वो यहाँ पर रहना नहीं चाहती, क्योंकि अगर वो यहाँ रहेगी तो वो इमोशनली वीक हो जाएगी और शायद इसीलिए वो इस शादी का हिस्सा नहीं बन रही है। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं है, बल्कि sweety ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। sweety को पता है कि बरखा और माया दोनों ही डिम्पी और समर की शादी में बिज़ी हैं और इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता है इन दोनों के खिलाफ सबूत इकट्ठा करने का। और ऐसे में अब यहाँ पर sweety के हाथ एक बहुत बड़ा सबूत लग जाएगा। बरखा ने घिनौनेपन की हद कर दी थी। जी हाँ, बरखा ने अनुपमा से और अनुज से उनके डिवोर्स के पेपर्स चुपचाप साइन करवा लिए थे। हम आपको बता दें, आप सभी को याद होगा कि जब अनुज और अनुपमा कपाड़िया एम्पायर में आए थे पेपर साइन करने के लिए, उस समय आप सभी ने देखा था कि बरखा ने चालाकी से कुछ ऐसे पेपर साइन करवाए थे अनुज से भी और अनुपमा से भी, जिससे ये दोनों अनजान थे और वो पेपर्स कुछ और नहीं बल्कि वो पेपर्स डिवोर्स के पेपर्स थे। जी हाँ, अनुज ने भी और अनुपमा ने भी डिवोर्स के पेपर्स को साइन कर दिया है और वो पेपर्स बरखा के पास थे। ऐसे में अब sweety के हाथ वो पेपर्स लग चुके हैं और sweety वो पेपर्स लेकर पहुँचने वाली है समर और डिम्पी के शादी के फ़ंक्शंस में और वो बरखा और माया के सामने उन पेपर्स की धज्जियाँ उड़ाने वाली है, उन पेपर्स को फाड़ने वाली है, क्योंकि वो धोखे से लिए गए सिग्नेचर थे। वेल, दोस्तों, कहानी में बहुत बड़ा twist आने वाला है। sweety को बहुत बड़ा झटका भी लगने वाला है जब उसे ये पता चलेगा कि उसका बाप यानी कि vanraj भी इन सब हरकतों में शामिल था। दोस्तों, कितने एक्साइटेड हैं आप इस twist को देखने के लिए? क्या अनुज और अनुपमा की आँखें खुल जाएँगी अब ये सच्चाई देखकर? हमें कमेंट्स में आप जरूर लिखकर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।